नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। लोकतंत्र में लोक प्रधान होता है, यानी जनता के पास सबसे बड़ी ताकत होती है और होनी भी चाहिए। जनता से चुने हुए प्रतिनिधि हों या फिर जनता के सेवक अधिकारी हों, न्यायपालिका हो, कार्यपालिका हो, विधायिका हो, सबका सबसे मुख्य उद्देश्य जनता के हितों के लिए काम करना होता है। लेकिन इसकी जिम्मेदारी केवल कार्यपालिका और विधायिका के पास दे दी गई है। न्यायपालिका शून्यता की स्थिति में चली गई है, वो सिर्फ आरोप लगाती है, इंट्रोस्पेक्शन नहीं करती है, यानी आत्मनिरीक्षण जो किया जाना चाहिए कि आखिरकार न्यायपालिका इस मंथर गति से क्यों चल रही है, उसके ऊपर न Supreme Court के चीफ जस्टिस आत्मनिरीक्षण कर पाते हैं और न ही दूसरे जज और न ही हाई कोर्ट और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, सबऑर्डिनेट कोर्ट के जज कर पाते हैं। उनको इस बात से कोई लेना देना नहीं है कि उनके यहाँ मुकदमे कितने सालों से लंबित पड़े हैं, कितने मुकदमे पेंडिंग हैं और कैसी व्यवस्था होनी चाहिए, न्यायपालिका में किस तरह का सुधार होना चाहिए, ताकि लोगों को सिर्फ इस बात का अनुभव न हो कि हम न्याय के लिए लड़ रहे हैं, बल्कि लोगों को विश्वास हो न्यायपालिका के ऊपर कि अगर हम कोर्ट का दरवाजा खटखटाएंगे तो हमें न्याय मिलकर रहेगा। लेकिन अब न्यायपालिका के इस आत्मनिरीक्षण को मोदी सरकार ने समझ लिया है कि अपने आप ये सुधरने वाले नहीं हैं, इसलिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस व्यवस्था को सुधारने के लिए एक नई व्यवस्था बनाने का संकल्प ले लिया है और इसलिए Supreme Court के जजों के होश उड़े हुए हैं। उनको लगने लगा है कि अब तो सुधार होकर रहेगा, क्योंकि लोकसभा में, Rajya Sabha में जोरदार चर्चाएं हो रही है। लोगों के बीच भी अब इस बात की चर्चा होने लगी है कि न्यायपालिका में भी सुधार करना पड़ेगा, क्योंकि जज दूसरे के ऊपर उंगली तो उठाते हैं, Supreme Court टिप्पणियां तो देती है, Supreme Court के जज बार-बार सरकार की नाकामियों के ऊपर संकेत करते हैं, उंगली उठाते हैं, सवाल खड़ा करते हैं, लेकिन कभी ये लोग अपने ऊपर सवाल नहीं खड़ा करते। इस बात के लिए अब एक कानून लाया जाएगा और उस कानून में Supreme Court के जजों की छुट्टियों के ऊपर, हाई कोर्ट और Supreme Court में कितने छुट्टियां हॉलीडेज होते हैं उसके ऊपर, और फिर जजों की टिप्पणियों, टीकाओं और फिर जो पेंडिंग केस पड़े हुए हैं उसके निपटान के लिए कितना मैक्सिमम समय होना चाहिए, इन सारी व्यवस्थाओं पर सुधार की गुंजाइश है और इसके लिए कानून लाया जाएगा। इसकी चर्चा Rajya Sabha में भी हुई, लोकसभा में भी हुई। एक कोलेजियम व्यवस्था जो है, यानी जजों के अपॉइंटमेंट को लेकर जज ही जज को नियुक्त करते हैं, उसके ऊपर भी चर्चा चल रही है और अब जल्द ही एक ऐसा कठोर कानून लाया जाने वाला है जिससे न्यायपालिका पूरी तरह से सुधर जाएगी और जज भी सुधर जाएंगे, क्योंकि खुद से ये सुधरने का नाम नहीं ले रहे हैं। इस बात की चर्चा Rajya Sabha में हुई और कानून मंत्री किरण रिजिजू ने एक एक करके मोदी सरकार के प्लान को, जजों के और न्यायपालिका में सुधार के तरीकों के और उसके कारणों के बारे में बताया। सबसे पहले सवाल इसी बात का उठा कि आखिरकार ये high court, supreme court, subordinate court और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, ये सारे न्यायपालिका की जो व्यवस्था है उसमें लोग इतना डरे हुए क्यों रहते हैं? सामान्य से सामान्य लोग भी इस बात की चर्चा क्यों करते हैं कि कोर्ट का चक्कर लगाना भयानक परिणाम दे सकता है, यानी कोर्ट के चक्कर में फंसे तो आप फंसे ही रह जाओगे, वहां से बाहर निकलना मुश्किल हो जाएगा। गरीबों के लिए, सामान्य लोगों के लिए कोर्ट पहुंचकर न्याय पाना इतना असंभव सा क्यों हो रहा है? और इसके कारण एक तरीके से निकाला गया दूसरे स्तर पर। वो स्तर था कि पहले इसके बारे में जान लें कि आखिरकार कोर्ट में जाने से डरते क्यों हैं, क्योंकि कोर्ट में जाने के बाद लंबे समय की प्रक्रिया का सामना करना पड़ता है। 10-10 साल, 20-20 साल तक मुकदमे पेंडिंग पड़े रहते हैं। और कानून मंत्री ने यह बताया कि अभी lower court, subordinate court, district court, high court और Supreme Court, इस सारे कोर्टों को मिला लें, सब जगह जो पेंडिंग मामले कितने हैं उन सबको मिलाकर देखें तो 4.9 करोड़, यानी कि लगभग 5 करोड़ मुकदमे लंबित पड़े हुए हैं वर्षों से, उस पर सुनवाई नहीं हो रही है, फाइल धूल फांक रही है और तारीख पे तारीख जज साहब दिए जा रहे हैं। उसके बाद सबसे बड़ी अदालत Supreme Court और उससे नीचे हाई कोर्ट की बात करते हैं, क्योंकि इन दोनों के रवैयों से सब लोग परेशान हैं, लोगों की परेशानी भी बड़ी है और सरकार के ऊपर टीका टिप्पणी करके लोगों को खुश करने के लिए, अपोजिशन पार्टी को खुश करने के लिए एक रास्ता निकाल लिया गया है ताकि विधायिका के बीच फूट पड़ी रहे।
अपोजिशन और सत्ता पक्ष एक होकर न्यायपालिका में सुधार की कोशिश न करे और इसलिए Supreme Court में पेंडिंग केस के मामलों को समझना भी जरूरी है। Supreme Court में अभी उनहत्तर हजार पाँच सौ अंठानवे मुकदमे लंबित पड़े हैं, यानी कि लगभग सत्तर हजार केस Supreme Court में लंबित पड़े हैं। और दूसरे तरफ से हाई कोर्ट की बात करें तो दिमाग सन्न रह जाएगा, क्योंकि वहां पर उनसठ लाख मुकदमे यानी 59 लाख मुकदमे हाई कोर्ट के अंदर पेंडिंग पड़े हुए हैं। यानी हाई कोर्ट और Supreme Court दोनों को देख लें तो करीब करीब 60 लाख से ज्यादा मुकदमे जो हैं वो पेंडिंग पड़े हुए हैं, जबकि इसके सुधार कैसे होगा इस बात की चर्चा तक नहीं हो रही है। Supreme Court में या हाई कोर्ट में इस बात के लिए कोई चर्चा नहीं होती, या आपस में जज मिलकर कभी बात नहीं करते हैं, या Supreme Court के चीफ जस्टिस जो हैं कभी इस मामले को नहीं उठाए कि Supreme Court, हाई कोर्ट या लोअर कोर्ट में जो मुकदमे पेंडिंग पड़े हैं उस पर सुनवाई तेजी से कैसे होगी, इसके सुधार की गुंजाइश कैसे है। अगर इन लोगों ने खुद से एक नियम बना लिया होता सेल्फ रेगुलेटरी बॉडी की तरह, तो सरकार को इसमें इंटरफेयर करने की जरूरत नहीं पड़ती, लेकिन इन लोगों ने अब तक नहीं किया। इसलिए सरकार ने इसके कारणों पर विचार किया है और उसके बाद दो तरीके के दो कारण इसके अंतर्गत लाया गया है कि Supreme Court, हाई कोर्ट में जो मुकदमे पेंडिंग पड़े हुए हैं उसके दो बड़े कारण हैं। एक कारण है जजों की नियुक्ति की प्रक्रिया, तो दूसरा कारण है जजों की छुट्टियां, हाई कोर्ट और Supreme Court के वैकेशंस। तो सबसे पहले पहले कारण पर चर्चा करते हैं कि जजों की नियुक्तियों के संदर्भ में ऐसा सरकार ने क्यों कहा और उसका कारण कैसे हो सकता है जिसके आधार पर ये पेंडिंग केस पड़े हुए हैं। तो Supreme Court, हाई कोर्ट या दूसरे निचली अदालतों की बात करें तो सरकार ने कहा है कि अभी सैंक्शन जजों की पोस्ट जो है, जितने जज हो सकते हैं सरकार के अनुसार, वो हैं पच्चीस हजार ग्यारह। लेकिन अब तक नियुक्ति की प्रक्रिया इतनी ढीली है क्योंकि Supreme Court के जज, हाई कोर्ट के जज, जो कॉलेजियम व्यवस्था है, जजों की नियुक्ति जज करेंगे, इस आधार पर अभी उन्नीस हजार एक सौ बानवे जज नियुक्त हैं। यानी कि देखा जाए तो लगभग 6000 से ज्यादा जजों की नियुक्ति ही नहीं हो पा रही है। रिक्त पद है और रिक्त पद अगर नहीं भरे जाएंगे तो ये मामले जो मुकदमे केस पेंडिंग पड़े हुए हैं वो स्मूथली कैसे आगे बढ़ेंगे। इसलिए सबसे पहले जरूरत है इस कॉलेजियम व्यवस्था को खत्म करने के लिए, और मोदी सरकार ने 2014 में इसकी व्यवस्था की थी। नेशनल स्तर पर इसको नियुक्ति के लिए एक नई प्रक्रिया लाई थी, National Judicial Appointment Commission Act लाया गया था। लेकिन जब लोकसभा Rajya Sabha से पास हो गया, किसी बड़ी पार्टी ने अपोज नहीं किया, फिर भी Supreme Court ने इस पर अड़ंगा लगा दिया कि ये नहीं चल सकता, इसे रिजेक्ट कर दिया गया और अब फिर से NJAC को लाने की जरूरत पड़ रही है। अब सारी की सारी पार्टियां लगभग मन बना चुकी है और समर्थन देने के लिए भी सरकार को तैयार है, क्योंकि किरण रिजिजू ने जिस तरीके से बयान दिए और जो बातें संसद में उठी, सवाल कांग्रेस का था। कम्युनिस्ट पार्टियों ने पूरी तरीके से सरकार का समर्थन किया, क्योंकि कम्युनिस्ट पार्टी के तरफ से, उसके एक सांसद के तरफ से private member bill भी लाया गया है Rajya Sabha में, जिसमें NJAC को फिर से लागू करने के लिए कहा गया है। यानी अगर जुडिशियल कमीशन एक्ट के तहत अपॉइंटमेंट किया जाएगा तो उसमें जजों की नियुक्ति में जजों की जो प्रक्रिया होती है, जजों का जो इन्वॉल्वमेंट होता है वो खत्म हो जाएगा और इससे न्यायिक कामों में उनके ज़्यादा समय लगेंगे। यानी Supreme Court के कई जज जो कॉलेजियम में होते हैं वो महीनों तक इसी बात के लिए तैयारी करते रहते हैं कि अगले जज की नियुक्ति होगी तो वो कौन-कौन से जज होने चाहिए, इसकी लिस्ट कौन बनाएगा, क्योंकि Supreme Court के जजों को जो टाइम मिलता है वही कम मिलता है। दो साल तीन साल के लिए जज बन पाते हैं, उसके बाद रिटायर हो जाते हैं, तो हमेशा वैकेंसी बनी रहती है। इसलिए इस कॉलेजियम व्यवस्था को खत्म करने के लिए सरकार ने कानून लाने की ठान ली है। दूसरे स्तर पर जो पेंडिंग केस है उसको क्लियर करने के लिए एक और नियम बनाना जरूरी था, और वो नियम है Supreme Court और हाई कोर्ट में जो छुट्टियां होती है, यानी कि Supreme Court हाई कोर्ट जो बंद रहता है उसके टाइम को कम करना। और Rajya Sabha में किरण रिजिजू ने यह बताया कि अगर Supreme Court की छुट्टियों की बात करें 2019, 20 और 21, तीन साल का आंकड़ा उन्होंने दिया, जिसमें 2019 में Supreme Court केवल 217 दिन तक बैठी है, 2020 में Supreme Court लगभग 202 दिन बैठी है और 2021 में 224 दिन बैठी है। मतलब साफ है कि लगभग 210 दिन के आसपास Supreme Court खुला रहता है और 140 से 50 दिन तक Supreme Court बंद रहता है। ये बंद होने की बात है जिसमें गर्मियों की छुट्टी, लंबी छुट्टी होती है, 30 दिनों की लगभग गर्मियों की छुट्टी होती है, जो एक तरह से ब्रिटिश कालीन व्यवस्था है। ब्रिटिश काल में जज ब्रिटेन के होते थे, गर्मी का मौसम होता था, व्यवस्थाएं वैसी नहीं थी, ठंडा प्रदेश देखा जाता था, इसलिए ये छुट्टी मनाने के लिए डलहौजी, शिमला, नैनीताल पहाड़ों पे जाते थे। लेकिन अब वो व्यवस्था नहीं है। अब गर्मी में, ठंडा में, बरसात में इन जजों को कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि इनकी गाड़ियों में एसी होता है, बंगले में एसी होता है, चैम्बर में एसी होता है और जहां ये फैसला सुनाते हैं वहां भी एसी की व्यवस्था होती है। अब गर्मी की छुट्टी की कोई ज़रूरत नहीं है। दूसरे स्तर पर छोटी-छोटी छुट्टियां होली, दिवाली, दशहरा से लेके कई ऐसी छुट्टियां हैं जिसको मिला जुला दिया जाए तो 140 से 50 दिन पूरा कोर्ट ही बंद होता है। और यही स्थिति हाई कोर्ट की भी है, क्योंकि हाई कोर्ट भी 202 दिन के लगभग एवरेज स्तर पर काम करती है और 150 से 60 दिनों तक बंद रहती है। यानी कि इन दोनों जगह पर छुट्टियों का मैनेजमेंट सुधारना पड़ेगा। ये तो पूरे कोर्ट के बंद होने की बात है। इसके अलावा जजों की छुट्टियां अपने स्तर पर है, इसलिए जब जज काम ही नहीं करेंगे तो ऐसे स्थिति में पेंडिंग केस क्लियर ही कैसे होंगे। दूसरे और एक बात है जो जोर शोर से उठाया जा रहा है और ये पेंडिंग केस से ही जुड़ा हुआ मामला है। इसमें एक बात आती है जमानत की, क्योंकि जमानत एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें किसी केस को खींचने के लिए एक आधार बन जाता है। बड़े-बड़े मुकदमे, चाहे आर्थिक अपराध हो, बड़े-बड़े घपले घोटाले हुए हैं उन मामलों में भी देखें या फिर बड़े क्राइम में भी, हर जगह पर जमानत की व्यवस्था जो दे दी गई है उसके बाद जिसके खिलाफ मुकदमा चलता है वो चाहता है कि ये मामला लंबे समय तक खिंचता रहे, तारीख पर तारीख मिलता रहे और सुनवाई ऐसे ही चलती रहे। इसलिए जमानत की व्यवस्था को कम करने की जरूरत है। और अगर जमानत देने की बात है तो आप एक तय करें कि एक महीने में, 15 दिन में, 2 महीने में, 4 महीने में मामला, मुकदमा खत्म होगा, इसकी सुनवाई होगी, चाहे तो वो आरोपी दोषी करार होगा या फिर उसे दोषी करार नहीं दिया जाएगा, आरोप मुक्त कर दिया जाएगा। क्योंकि अगर पॉलिटिकल सिनारियो को देखें, राहुल गांधी, सोनिया गांधी जैसी नेताएं भी जमानत पर चल रहे हैं, अनिल देशमुख जेल के अंदर हैं, सत्येंद्र जैन जेल के अंदर हैं, वो भी जमानत पर बाहर आएंगे, संजय राउत जमानत पर चल रहे हैं, लालू यादव जेल में थे लेकिन उनके बेटे तेजस्वी यादव जमानत पर चल रहे हैं। बहुत सारे ऐसे नेता हैं जो किसी न किसी भ्रष्टाचार में, घोटाले में फंसे हैं और जमानत पर चल रहे हैं, क्योंकि पिछले 10-10 साल से उनके ऊपर मुकदमा चल रहा है, फैसला ही नहीं आ रहा है और इसलिए एक कड़े कानून लाए जाने हैं। और अब ये कड़ा कानून लाया जाएगा क्योंकि लगभग दूसरी पार्टियों ने भी, छोटी पार्टियां जो है वो लगभग इस बात के लिए तैयार है कि ये कड़ा कानून लाया जाएगा। पहले NJAC पर लाया जाएगा और उसमें फिर ये कानून भी होगा कि Supreme Court, हाई कोर्ट में छुट्टियों की संख्या कम की जाए, जजों का एक वर्किंग आवर हो कि ऐसा ना हो कि जज जब भी चाहें तो बता दें कि अगली तारीख देते हैं, सुनवाई आज यहीं तक खत्म हो जाएगी और उसके बाद 2 बजे के बाद कोर्ट, उनका बेंच बंद हो जाएगा। ये सारी व्यवस्थाएं लागू करने की जरूरत है और इस पर विचार भी किया जा रहा है और जल्द ही एक कड़ा कानून इन लोगों के लिए आएगा जिसमें इनकी छुट्टियां भी कैंसिल होगी, कोर्ट के बंद होने के समय भी कम होंगे, इनकी नियुक्ति की प्रक्रिया भी बदलेगी और जुडिशियरी में एक बड़ा रिफॉर्म किया जाएगा। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।